एक जबर्दस्त मोटिवेशन वीडियो फिर आपके लिए लेकिन ध्यान केगा यह जो न्यूज है यह CSK और रायस्थान रॉयल से लिंक्ड है आखिर यह पढ़ाई के चैनल पे IPL की चर्चा क्यों कुछ खास है जब आपकी हिमत जवाब दे या टूटे तो यह वीडियो देखिएगा क्योंकि Miracles Do Happen चमतकार होते हैं और यही कुछ हो गया है कल के मैच में CSK और रायस्थान रॉयल्स के बीच में जियां दो बॉलों पे बने हैं 27 रन दो बॉल्स पे बने हैं 27 रन आप विश्वास भी नहीं कर पाएंगे कि किरिकट की किसी हिस्ट्री में दो बताता हूँ फिर हम लोग as a student इससे क्या सिख सकते हैं मैंने कुछ नाम नोट कियें जिसे मैं बहतर आपको सही जानकारी दे सकूँ कल जब रायस्थान रॉयल्स पहले बैटिंग कर रहा था तो बीसमें उवर में इंग्लैंड के खिलाडी जो हैं उनका नाम था जोफरा आ चक्का मार दिया फिर उन्होंने दूसरी बॉल डाली फिर चक्का मार दिया दो बॉल बारा रन जब तीसरी बॉल डाली तो फिर चक्का मार दिया लेकिन वो बॉल नो करार दी गई तीसरी बॉल पे भी चक्का लेकिन नो बॉल चौती बॉल डाली गई वो भी नो बॉल और एक और छक्का यानि चार बालों पे 24 और दो नो बॉल के रन 26 रन बन चुके थे और फिर अगली बॉल डाली गई जो की legitimate डिलिवरी नहीं थी वाइड फेक दी बॉलर ने यानि दो बॉलों पे 26 प्लस एक 27 रन चले गए आप विश्वास कीजिए 20 वे ओवर में जिसकी मदद स जो राइस्थान रोयल्स था उसने 216 रन बनाया और अर्टिमेटली जो परणाम रहा वो विजेता की रूप में निकल के आए जबकि CSK की टीम बहुत ही मजबूत है दो बॉल्ट 27 रन कुछ ऐसा जो समझ में नहीं आ सकता किसी को भी बताएंगे तो समझ ही नहीं पाएगा क्यों है ये स्टुडेंट्स के लिए काम की बात दे कि जब भी आपकी हिम्मत तूटे जब भी आपको लगे कि या काम बड़ा मुश्किल है मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ चीज़े नहीं बन रही है याद कीजेगा कि चमतकार होते हैं मिराकल्स डू हैपन बस उसके लिए क्या चाहिए आपकी पॉजिटिव थिंकिंग और लगे रहने की इच्छा जो लोग बाते करते हैं कि भाग कुछ देता है उसको बिलकुल दिमाग में न रखिए क्योंकि भाग हमारे परम पिता इशुवर ने लिखा है और परम पिता थिंकिंग उमीद विश्वास हमेशा कायम रखना है तो आप लगे रहे ड़िए डटके मेहनत कीजिए पॉजिटिव थिंकिंग रखिए और विश्वास रखिए चमतकार होते हैं मिराकल्स डू हैपन आप ऐसा काम करेंगे ड्रीम बिक करेंगे और पॉजिटिव मी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लगातार देखते हैं तो लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए कि ये वीडियो कैसा लगाता है Thank you very much, Bye